Hey guys, welcome back to my channel. आज हम एक्सप्लेन करेंगे under the power का पार्ट 16। लेकिन गाइस एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरी वीडियो को एंड तक देखा कीजिए। आप लोग इसे स्किप करके देखते हैं जिससे कि मुझे वॉच टाइम बहुत कम मिलता है और ये मेरे लिए अच्छा नहीं है। So please support. Now let's start the explanation. So guys, previous part तक हमने देखा था कि जिन मरने वाली है और इसीलिए वो सबके लिए एक लेटर लिख कर जाती है। इसके बाद वो बहुत दुखी होती हुई अकेली कहीं चली जाती है, जिससे कि सबको उसकी हालत देखकर दुख ना हो। उसके जाने के बाद सबको उसके लिखे हुए लेटर्स मिलते हैं, जिससे कि उन सबको पता चल जाता है कि लियू को बचाने के लिए जिन ने अपनी ज़िंदगी को खतरे में डाल दिया है और अब वो जल्दी ही मरने वाली है। लियू भी पेड़ के पीछे छिपकर ये सारी बातें सुन रहा होता है और अब उसे जिन की उस बात का मतलब समझ आता है जब जिन ने उससे पूछा था कि अगर कभी मैं आपको दिखाई ना दूं तो क्या आप मुझे मिस करोगे। वो लियू के लिए भी एक लेटर लिख के जाती है। इसमें उसने सिर्फ एक ही बात लिखी थी कि मैंने अपनी ज़िंदगी आपको बचाने के लिए कुर्बान कर दी, लेकिन मुझे इस बात का कोई दुख नहीं है, पर आपको मेरे लिए सिर्फ इतना करना है कि मेरी जो भी सैलरी होगी और जो भी कंपेंसेशन आप मुझे देंगे वो आप मेरी माँ को दे दीजिएगा, जिससे कि वो अपनी ज़िंदगी आसानी से गुजार सकें। जियाओ डॉक्टर लिन और अंकल बैगर से लड़ने लगता है क्योंकि वो जिन से बहुत प्यार करता था और वो ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था कि जिन अब उसकी दुनिया से चली जाएगी। उधर जिन की हालत लगातार खराब होती जा रही है और वो गिरती पड़ती एक झोपड़ी तक पहुंच जाती है जो बिल्कुल खाली होती है। लियू भी जिन को ढूंढने के लिए उसके पीछे पीछे जंगलों में निकल पड़ता है और उसे लगातार आवाज़ लगाता है। जिन उस झोपड़ी में बैठी हुई अपनी मौत का इंतज़ार कर रही होती है और अपने आखिरी समय में अपनी माँ को याद कर रही होती है कि तभी लियू उसके पास पहुंच जाता है। जिन हमेशा पैसे को इम्पोर्टेंस देती थी, इसलिए लियू जिन की भाषा में ही उससे कहता है कि अगर तुम अपनी सारी जिम्मेदारी छोड़कर इस तरह से दुनिया से चली गई तो मैं तुम्हारी माँ को एक पैसा भी नहीं दूंगा। तो जिन कहती है कि आप इतने सेल्फिश कैसे हो सकते हैं, मैंने अपनी ज़िंदगी आपको बचाने के लिए दे दी और आप मेरा कंपेंसेशन मेरी माँ को देने के लिए तैयार नहीं हैं। मेरी माँ ठीक कहती है, मैं सारी परेशानियों की जड़ हूँ। लियू को कोई रास्ता नज़र नहीं आता और इसीलिए वो अपनी माँ का ब्रेसलेट जिन को पहना देता है, जिस ब्रेसलेट को वो अपनी जान से भी ज़्यादा प्यार करता था। वो जिन से कहता है कि ये अब तुम्हारी जिम्मेदारी है और तुम्हें जीवन भर इसे संभाल कर रखना है, ये मैं तुम्हें इसीलिए दे रहा हूँ। जिनके अंदर थोड़ी सी हिम्मत आती है और वो तुरंत लियू का हाथ पकड़ लेती है। इसके बाद लियू जिनको अपनी गोद में उठाकर वापस डॉक्टर लिन के पास ले जाता है। जिनको जब थोड़ा बहुत होश आता है तो उसके सभी दोस्त उसके आसपास बैठे होते हैं और अब सबको थोड़ी उम्मीद जग जाती है कि शायद जिन ठीक हो जाएगी। लेकिन डॉक्टर लिन जब उसे चेक करती है तो उनके चेहरे पर चिंता साफ नजर आती है।
और वो ल्यू को बताती है कि कोई चमत्कार ही होगा जो जिन को बचा सकता है। मैं तुम्हें झूठी उम्मीद नहीं दे सकती। ये सुनते ही ल्यू के कानों में जिनके आखिरी शब्द गूंजने लगते हैं कि क्या मेरे जाने के बाद आपको दुख होगा? डॉक्टर लिन अपनी आखिरी कोशिश करती है और एक इकलौता इलाज जो उनके पास है वो उसके अकॉर्डिंग दवा बनाती है। हालाँकि इसके चांसेस भी लगभग ना के बराबर ही हैं। जो काम पहले जिन ने लियो के लिए किया था, अब वही काम लियो जिन के लिए करता है। वो उसे अपने हाथों से दवा पिलाता है, लेकिन दवा पीने के बाद भी जिन की हालत ठीक होने की बजाय और ख़राब हो जाती है और जिन बुरी तरह ठंड से कांपने लगती है। ये देखकर सभी लोग घबरा जाते हैं और डॉक्टर लिन से बात करने के लिए उनके पास चले जाते हैं और रूम में केवल जिन और ल्यू बचते हैं। ल्यू अपने मन में भगवान को याद करने लगता है और कहता है कि मैंने ज़िंदगी भर कभी किसी भगवान में विश्वास नहीं किया है, लेकिन अगर आप सच में एग्जिस्ट करते हैं तो आज आपको मेरी मदद करनी होगी। और ऐसे बोलकर वो जिन के माथे पर एक किस कर लेता है और जिनको जैसे ही उसका टच फील होता है, उसका कांपना बंद हो जाता है और वो शांत हो जाती है।
उधर पैलेस के अंदर किंग अपनी रेगुलर मेडिसिन लेते हैं, लेकिन इस बार मेडिसिन में जहर होता है और उनकी हालत ख़राब हो जाती है और इस केस को इन्वेस्टिगेट करने की ज़िम्मेदारी वो ल्यू के फादर मिस्टर ल्यू टिंग को देते हैं। उधर जिन के साथ चमत्कार हो जाता है। डॉक्टर लिन उसे चेक करके बताती है कि अब जिन खतरे से बाहर है। तभी जिन अपनी आँखें खोल देती है। जियाओ और डयांग उसे देखकर बहुत खुश होते हैं और दोनों लगातार उससे बातें करते रहते हैं और उससे उसके खाने की पसंद पूछते हैं।
लियो जिनके पास नहीं जाता, वो उससे बात नहीं करता, वो बहुत दूर से उसे देखता है, लेकिन उसकी आँखें बता देती हैं कि जिनके खतरे से बाहर होने की खबर सुनकर वो कितना खुश है। इसके बाद वो जिन के पास जाता है और उससे सिर्फ़ इतना कहता है कि आज से तुम्हारी सैलरी डबल। जिन उसकी बात सुनकर बहुत खुश होती है। वो उससे कुछ और बात भी करना चाहती थी, लेकिन लियो रुकता नहीं है, वो सीधा रूम से बाहर चला जाता है। जियाओ लियू से कहता है कि अगर तुम्हारी वजह से मेरी जिन को कुछ भी हो जाता तो मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ता। तो लियू कहता है कि जिन ने मुझे बचाया है, इसलिए मुझसे सवाल करने का हक सिर्फ़ उसे है, तुम बीच में क्यों आते हो? तुम्हारी इतनी हिम्मत है तो मुझ पर हाथ उठाकर दिखाओ। तो जियाओ कहता है कि जिन ने तुम्हें बचाने के लिए बहुत कुछ किया है, अब तुम्हें मारकर मैं उसके किए कराए पर पानी नहीं फेरना चाहता। उधर माओ को पता चल जाता है कि मैपल कोल में एक ऐसी लेडी रहती है जो ब्लू जेड फ्लावर के जहर को भी प्योर कर सकती है और इसीलिए वो उसके लिए खतरा बन सकती है। वहाँ मैपल कोल के अंदर सब लोग जिनके साथ खाना खाने के लिए बैठते हैं और जियाओ और ल्यू में इस बात को लेकर फाइट होने लगती है कि जिन किसके पास बैठेगी और ल्यू जियाओ से साफ़ कह देता है कि जिन मेरे पास बैठेगी, तुम बीच में अपनी नाक मत घुसाओ। उनके झगड़े को ख़त्म करने के लिए जिन दोनों के बीच में बैठ जाती है और मुस्कुराकर जियाओ को देखने लगती है। ये देखकर ल्यू को गुस्सा आता है।
इसके बाद लियू जिनको अपने हाथों से खाना सर्व करने लगता है और जियाओ उस पर कमेंट करता है कि एम्ब्रॉयडर्ड यूनिफॉर्म गार्ड इतने अच्छे से खाना सर्व भी कर सकते हैं, ये मुझे नहीं पता था। लियू को गुस्सा आता है, वो मीट का एक पीस उठाकर निशाना लगाता है और वो पीस सीधा जियाओ के मुंह में जाता है, जिससे उसका मुंह बंद हो जाता है। बातों ही बातों में शेंगवान लियू से पूछती है कि तुम्हारे लिए ज़िंदगी में सबसे ज़रूरी क्या है। ये सवाल सुनकर लियू जिन की तरफ देखने लगता है और उसे वो सारे पल याद आने लगते हैं जब जिन ने उसके लिए बहुत कुछ किया है और उसको देखकर वो जवाब देता है कि मेरे लिए सबसे ज़रूरी प्यार है।
सब लोग एक साथ लंच कर ही रहे होते हैं कि तभी माओ के आदमी इन पर अटैक कर देते हैं। डयांग और शेंगवान दोनों जंगल में होते हैं और उनको वहीं माओ के आदमी घेर लेते हैं। जब ये लोग जिन पर अटैक करते हैं तो जियाओ और लियू दोनों जिन को बचा लेते हैं। तभी वहाँ माओ आता है और डॉक्टर लिन को पकड़ने के लिए कहता है क्योंकि डॉक्टर लिन के पास उसके जहर का एंटीडोट था। तो जिन अंकल बैगर से डॉक्टर लिन को भगाकर ले जाने के लिए कहती है। तभी जियाओ भी जिन का हाथ पकड़ लेता है और उसे अपने साथ भाग चलने के लिए कहता है, लेकिन जिन लियू को अकेले छोड़कर नहीं जाना चाहती। तो लियू गुस्से में जिन से कहता है कि तुम यहाँ से जाओ ताकि हम इन लोगों का ध्यान डाइवर्ट कर सकें। उधर जंगल में इन लोगों से बचते बचते शेंगवेन खाई में गिर जाती है और उसे बचाने के लिए डयांग भी उसके साथ कूद जाता है। नीचे गिरते हुए डयांग शेंगवेन को कस के अपने गले से लगा लेता है जिससे कि उसे कोई चोट न लग पाए। दूसरी ओर मैपल कोल में डॉक्टर लिन के जो बहुत सारे सांप होते हैं उनको देखकर माओ अपने आदमियों के साथ वापस लौट जाता है और इसके बाद ये सब लोग वापस अपने योंगजू सिटी जाने का डिसाइड करते हैं जिससे कि ये वहाँ से हेल्प ले सकें और डयांग और शेंगवेन को ढूंढ सकें। इस बार ये अपने साथ अंकल बैगर और डॉक्टर लिन को भी ले जाते हैं। उधर गिरने के बाद दोनों बेहोश हो चुके होते हैं और डयांग को जब होश आता है तो वो खुद को एक पेड़ के ऊपर लटका हुआ पाता है। इसके बाद वो शेंगवेन को ढूंढता है। शेंगवेन उसे ज़मीन पर बेहोश दिखाई देती है। पहले उसे लगता है कि शेंगवेन शायद मर चुकी है और वो रोने लगता है, लेकिन जब वो चेक करता है तो शेंगवेन की सांसें अभी चल रही होती हैं। कुछ समय बाद शेंगवेन को होश आता है और वो जयांग को अपनी जान बचाने के लिए धन्यवाद देती है। डयांग उससे थोड़ी बहुत बातें कर पाता है और इसके बाद जयांग बेहोश हो जाता है। जिन जब योंगजू सिटी पहुंचती है तो उसे अपनी टीचर डयांग के फादर का एक लेटर मिलता है जिसमें लिखा होता है कि वो अभी सिटी में नहीं है, वो अपने किसी पुराने फ्रेंड से मिलने गए हैं। इसके बाद वो जियाओ से कहती है कि टीचर के आने से पहले ही हमें जयांग और शेंगवेन का पता लगाना होगा। उधर शेंगवेन बेहोश डयांग को हाथ गाड़ी से खींचती हुई सिटी की तरफ लेकर आती है। योंगजू सिटी के अंदर लान्या और माओ एक दूसरे से मिलते हैं और इन दोनों को मिलते हुए जियाओ और जिन छिपकर देख लेते हैं।
लियो अपने एक सर्वेंट से कहता है कि जिनको जल्दी से खबर करो कि हम लोग अभी डैन किंग टॉवर के लिए निकलेंगे। तो सर्वेंट उसे बताता है कि जब मैं इधर आ रहा था तब मैंने जिन को जियाओ के साथ जाते हुए देखा था और जिन जियाओ के साथ है ये सुनते ही लियो का मुंह बन जाता है और उसे बुरा लगता है। उधर शेंगवैन डयांग को सही सलामत योंगजू सिटी तक पहुंचा देती है। डयांग को होश भी आ जाता है और अब वो जिन के सामने बैठा होता है। जिन उसे बताती है कि उसके पिता अपने किसी पुराने फ्रेंड से मिलने के लिए गए हैं। उसके बाद वो डयांग से कहती है कि क्या तुम्हें शेंगवैन से प्यार हो गया है? तो डयांग उससे कहता है कि बेकार की बातें मत करो, ऐसा कुछ भी नहीं है। और इसी के साथ आज का पार्ट मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। तो ये पार्ट आपको कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। हमेशा की तरह वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आपने इसके प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं तो वो भी देख लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में। Till then, tata, bye bye, sayonara and take care.